Yes, so very good evening. कल हमने एक आप लोगों को क्वेश्चन दिया था, यस n factor is 11। नहीं नहीं, बिल्कुल गलत जवाब है, n factor 11 नहीं है उसका, n factor is 55। Yes, बिल्कुल सही जवाब। कल के क्वेश्चन का जो n factor है वो है 55। आज हम आगे बढ़ेंगे n factor के लिए। हम पढ़ रहे हैं नॉर्मेलिटी, जरा ध्यान दीजिएगा, हम पढ़ रहे हैं नॉर्मेलिटी। नॉर्मेलिटी में पढ़ रहे हैं इक्विवेलेंस। हाँ बेटा, अपलोडिंग में लगा हुआ है, लगा हुआ है और आज और क्लास के एक घंटे या डेढ़ दो घंटे बाद अपलोड हो जाएगा। अ, पढ़ा है नॉर्मेलिटी, पढ़ा है हमने इक्विवेलेंट वेट, मतलब इक्विवेलेंस यानी ग्राम इक्विवेलेंट और ग्राम इक्विवेलेंट में इक्विवेलेंट वेट और इक्विवेलेंट वेट में नॉर्मेलिटी। नॉर्मेलिटी से चल रहे हैं हम। n factor समझने के बाद वापस we will, uh, move, uh, back to, uh, equivalent weight, मतलब सॉरी इक्विवेलेंस, नॉर्मेलिटी, वापस चलेंगे, ठीक है ना। हम आगे बढ़ेंगे n factor की तरफ। n factor में लास्ट में हमने क्वेश्चन दिया था, इसको रब करता हूं मैं यहां पे। लास्ट में हमने क्वेश्चन दिया था, अगर याद हो आपको, मुझे याद है क्वेश्चन था साक्षी, ओके, क्वेश्चन था K four F E C N six, ये था, इट इज पोटेशियम फेरोसाइनाइड। और पोटेशियम फेरोसाइनाइड में हमने आपसे कहा था कि ये रिएक्शन लिखी हुई है एफ ई प्लस थ्री, और साथ में एक क्वेश्चन था, अ, क्या था, कार्बन डाइऑक्साइड और साथ में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। ये एक क्वेश्चन था। <coughs> हमने पूछा था what is the n factor, जरा समझिए। तो यहां पर एफ ई का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू है, ये आप निकाल लोगे, के फोर का प्लस वन इंटू फोर और सी एन का माइनस वन, तो minus one minus six plus four minus two plus two बराबर जीरो। अच्छा, सी एन में टोटल सी एन का माइनस वन होता है, जरा समझिएगा, सी एन पर चार्ज माइनस वन होता है, ठीक है ना, और नाइट्रोजन पे माइनस थ्री, तो कार्बन पे कितना हो जाएगा प्लस टू, तो कार्बन पे प्लस टू है और नाइट्रोजन पे माइनस थ्री है, तो माइनस थ्री प्लस टू तभी पूरे सी एन का माइनस वन होता है। पॉइंट टू बी नोटेड, इस बात को समझ लो। क्या सी एन पर टोटल माइनस वन चार्ज होता है, नाइट्रोजन पर माइनस थ्री चार्ज है, कार्बन पर प्लस टू चार्ज है। ये इन जनरल साइनाइड माइनस में होता है। तो carbon plus two, nitrogen minus three, minus three plus two, it becomes minus one, hence C N minus one. लेकिन यहां पर इसलिए हमको लिखना पड़ रहा है क्योंकि वहां कार्बन का चेंजेस है, यहां, अ, प्लस टू माइनस थ्री। इतनी बात समझ पा रहे हो? तो ये इंडिविजुअली हमने सारा निकाल लिया, ठीक है ना, इंडिविजुअली निकाल लिया। अब एफ ई का प्लस थ्री ऑलरेडी लिखा हुआ है, कार्बन का यहां प्लस फोर है, नाइट्रोजन का भी यहां प्लस फोर है।
ठीक है ना। तो जब देखो क्या होगा, Fe का प्लस टू से प्लस थ्री कितना इंक्रीमेंट आ रहा है, प्लस वन का, लेकिन कितने एटम है, एक एटम है ना, इसलिए इंटू वन बराबर वन। तो Fe के रेस्पेक्ट में एक इंक्रीमेंट हुआ। अब कार्बन देखो, कार्बन प्लस टू है और यहां कार्बन कितना है, प्लस फोर, तो कार्बन प्लस टू से प्लस टू से प्लस फोर कितना इंक्रीमेंट हो रहा है, दो का, लेकिन कितने एटम है कार्बन के, सिक्स एटम्स है, इसलिए multiplied by six it becomes twelve. हाँ भाई देखो क्लियर हो रहा है ना, एन का माइनस थ्री कैसे आया सर, एन का माइनस थ्री कैसे आया? अच्छा एन का माइनस थ्री बेटा एक्चुअली क्या होता है कि सीएन में, साइनाइड में ये बात ध्यान रखो, कुछ चीजें आपको याद रखनी होंगी। सीएन का माइनस वन चार्ज होता है, सीएन पर माइनस वन चार्ज होता है। बेसिकली क्या होता है, सी ट्रिपल बॉन्ड एन ऐसा होता है, ये माइनस वन चार्ज के साथ ऐसा ये कंपाउंड होता है, ऐसा <coughs> ये सीएन का स्ट्रक्चर होता है, सीएन माइनस वन, ठीक है ना। तो नाइट्रोजन क्या होता है कि कार्बन ने नाइट्रोजन को दे दिया तो माइनस थ्री, और कार्बन ने तीन इलेक्ट्रॉन दिए प्लस माइनस वन तो प्लस टू के साथ। सी एन, सी और एन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है, आप ऐसा, अ, स्ट्रक्चर में ऐसा होता है, आप ऐसे समझ लो। तो सी और एन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है माइनस वन चार्ज के साथ। तो सी और एन में क्या होता है, हमने आपसे कहा कार्बन नाइट्रोजन में नाइट्रोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो नाइट्रोजन की तरफ इलेक्ट्रॉन जाएंगे कितने, तीन, तो नाइट्रोजन ने कितने इलेक्ट्रॉन लिए, तीन, क्योंकि सी एन में सी ट्रिपल बॉन्ड एन होता है, तो तीन इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो हो जाएगा माइनस थ्री, और कार्बन ने तीन दिए, तीन दिए तो तीन दिए का मतलब प्लस थ्री, और एक माइनस ले लिया तो माइनस ले लिया तो कितना, plus three minus one plus two. भाई इसको आप सी एन को माइनस वन हटाने का मतलब एक एच लगा दो, एच ने अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको दिया तो ये माइनस वन, तो एच हटा के माइनस भी लिख सकते हो या एच सी एन भी लिख सकते हो। अगर आपसे कहा जाए एच सी एन में हाइड्रोजन का प्लस वन है, तो हाइड्रोजन इस कार्बन ने क्या किया, कार्बन हाइड्रोजन में कार्बन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो कार्बन अपनी तरफ इलेक्ट्रॉनों को खींचेगा माइनस वन, और नाइट्रोजन को देगा तो प्लस थ्री, तो प्लस थ्री उधर माइनस वन इधर, तो इसका कितना आ गया प्लस टू, और इसका कितना आ गया माइनस थ्री। समझ पा रहे हो, जिसने भी पूछा था समझ लो, ठीक है ना। तो यहां पर क्या है कि सीएन का स्ट्रक्चर ऐसा होता है, इसलिए इसका माइनस थ्री प्लस टू होता है, and whole C N minus one. हाँ, n factor 55 है, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। तो यहां पर हो गया कार्बन का प्लस टू से प्लस फोर। अच्छा, नाइट्रोजन का माइनस थ्री, माइनस थ्री से प्लस फोर कितना इंक्रीमेंट हो रहा है, माइनस थ्री से plus four, minus three minus two minus one zero one two three four, कितना सेवन का, तो सेवन माइनस थ्री से प्लस फोर सेवन, और सेवन इंटू सिक्स कितना हो गया फोर्टी टू। तो एक ऊपर बारह ऊपर बयालीस ऊपर, तो बयालीस प्लस बारह प्लस एक कितना fifty five. So n factor is 55। आ गया ना बेटा डबल डिजिट में। कल किसी ने पूछा था डबल डिजिट में आ सकता है क्या, now it is in double digit, ठीक है ना। तो ऐसे अब आप क्वेश्चंस तो बहुत सारे सॉल्व कर लोगे, now it is the concept. ये कंसेप्ट होता है n factor निकालने का। <coughs> मैं आपसे क्या पूछूंगा, पोटेशियम फेरोसाइनाइड इस रिएक्शन में बताओ इक्विवेलेंट वेट कितना है, तो इक्विवेलेंट वेट निकाल ही लोगे तुम लोग, निकाल लोगे ना, molecular weight upon n factor. Sakshi बेटा कुछ कहना है, कुछ कहना है बेटा साक्षी?
टेस्ट के पहले
साक्षी कहो बेटा क्या कहना चाहती हो?
सर एसिड बेस टिट्रेशन भी आने वाला है ना सर?
हाँ अभी आएगा ना एसिड बेस सिचुएशन आएगा,
हमारा कल के दिन में वो सिलेबस जो टेस्ट में आने वाला है सीपीटी में वो कवर हो जाएगा क्या सर?
होपफुली मैं कोशिश पूरी करूँगा, कवर हो जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल कवर करूँगा।
सर वो लेक्चर्स अपलोड कर दीजिए ना यूट्यूब पे, तो आप क्योंकि अपलोड नहीं किया अभी।
आगे के या पीछे के?
चार लेक्चर अपलोड है सर।
हाँ हाँ, मैं, मैंने बताया ना कि वो अपलोडिंग में लगा हुआ है, अ, डेढ़ से दो घंटे में हो जाएगा, हो जाएगा डेढ़ से दो घंटे में, ठीक है ना। और रही बात सिलेबस की, तो ध्यान रखो सिलेबस पूरा करना तो हमारे लिए बहुत आसान होता है बेटा। दो क्वेश्चन इसके अभी कोई नंबर ऑफ क्वेश्चन सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं थी, n factor कवर हो गया, मैं आगे बढ़ जाता। लेकिन यहाँ पर क्या है कि नारायणा का अभी आप ऐसे समझ लो जो टेस्ट, अ, जो स्पीड है ना वो बहुत फास्ट चलती है। ये हर साल की ऐसी प्रॉब्लम रहती है, बहुत फास्ट चलती है, जिससे क्या होता है कि अगर हम बहुत जल्दी जल्दी पढ़ाएँगे तो हंड्रेड वन परसेंट आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर हमको थोड़ा सा टाइम ज़्यादा देना पड़ेगा। तो आप टेंशन मत लीजिए, इस बार टेस्ट में आ रहा है normality, gram equivalent, acid base, titration वाला कॉन्सेप्ट। बस जैसे ये खत्म होगा वो सब कुछ बहुत आसान है। और उसके बाद balancing of the chemical reaction, oxidation method and electron ion method, balancing भी आ रहा है। तो बैलेंसिंग वाला सेगमेंट आपको पूरी तरह से आता है। अभी आपको केवल इक्विवेलेंट वाला कंसेप्ट हम यहां से समझा देंगे। आई हैव सजेशन, यस बेटा कोई सजेशन देना चाहता 601, क्या सजेशन देना चाहते हैं? बोलो क्या सजेशन देना चाहते हो?
सर एक्स्ट्रा क्लास लीजिए ना।
एक्स्ट्रा क्लास, यार बेटा एक्स्ट्रा क्लास ले पाना बड़ा मुश्किल होता है। अभी नहीं, हम देखेंगे टेस्ट में क्या होता है कि अगर ऐसी सिचुएशन रही तो फिर हम आईपीटी कर लेंगे। आईपीटी का मतलब है जितना सिलेबस होगा उतना ही आपसे पूछा जाएगा, हम कोशिश ऐसी कर लेंगे, अभी आप टेंशन नहीं लें। मोहर सॉल्ट का एक्सप्लेनेशन करो प्लीज। यस, मोहर सॉल्ट का मैं बता देता हूं। यहाँ पे एक मोहर सॉल्ट का कल हमने क्वेश्चन दिया था, ये था F E S O four dot N H four का whole twice S O four dot six H two O, ठीक है ना। बेसिकली मोहर सॉल्ट हमेशा ध्यान रखिएगा एक्वस मीडियम में प्रेजेंट होता है, और एक्वस मीडियम में प्रेजेंट होते ही ये वाला जो एफ ई प्लस टू है ये एफ ई प्लस थ्री में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब ये अगर आपसे इंडिविजुअली मोहर सॉल्ट कहा जाए कि इंडिविजुअली मोहर सॉल्ट में क्या होता है, तो जनरली मोहर सॉल्ट में एफ ई प्लस टू के साथ है और n factor टू होता है, लेकिन हमेशा ये एक्वस मीडियम में F E plus two plus three में कन्वर्ट हो जाता है, इसलिए प्लस टू से प्लस थ्री में जो वेरिएशन आता है वो n factor वन का आ जाता है, इसलिए इसका जो बेस्ट n factor कॉन्सेप्ट है वो है one. Mohr salt F E plus two F E plus three में कन्वर्ट हो जाता है, तो during this situation it has one N factor. आप इस बात को नोट करके लिख लीजिए कि ये हमेशा एफ ई प्लस थ्री में कन्वर्ट होता है, F E plus two unstable condition में है, एक्वस मीडियम में प्लस वन के साथ चेंज दिखाता है, इसलिए इसका n factor वन होता है।
देखो आगे बढ़ेंगे अब थोड़ा सा जल्दी, ठीक है ना। देखिए <coughs> n factor, ये बात सबको समझ में आ गई कि n factor हमने ऑक्सीडेशन का निकाल लिया, n factor हमने रिडक्शन का निकाल लिया, ऑक्सीडेशन मेथड से निकाल लिया, इलेक्ट्रॉन आयन मेथड से निकाल लिया। अब n factor में देखो जरा क्या सिचुएशन, n factor एक और देख लो। n factor में अगर आपसे कहा जाए एसिड बेस रिएक्शन है कोई, जरा देखिएगा एसिड बेस रिएक्शन है, एसिड बेस रिएक्शन है, तो एसिड बेस रिएक्शन में अगर मान लिया मैंने आपसे कहा कि ये लिखा हुआ H two S O four plus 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 calcium hydroxide, ठीक है ना, और ये रिएक्शन बन गया C A S O four, C A H S O four मान लो, है ना, calcium bisulphate, C A H S O four का whole twice plus H two O, ये रिएक्शन है। और मैंने आपसे कहा कि find the n factor of this and this, acid और बेस, ये एसिड बेस रिएक्शन है, acid plus base plus salt plus water, कुछ ऐसा। मैंने एक रिएक्शन लिखी आपसे S three P O four plus calcium hydroxide, reaction देखिएगा, ये बन गया C A three P O four का होल ट्वाइस प्लस वाटर। मैंने पूछा कि भाई इसका n factor कैसे है। अच्छा एक बात और सुन लीजिए, अगर मैं केवल individually H two S O four का n factor पूछता तो it should be, it should be two, केवल H two S O four, calcium hydroxide का n factor टू। लेकिन अगर किसी रिएक्शन में है तो रिएक्शन में n factor चेंज हो जाएगा। मैंने कहा इंडिविजुअली n factor अलग है और during reaction n factor, uh, should be अलग, ठीक है, शुड बी चेंज। तो ये मान लिया n factor कितना थ्री, यहां n factor कितना है टू, लेकिन रिएक्शन में कैसे निकालोगे जरा देखो। सबसे पहले अगर कोई रिएक्शन लिखी हुई तो इसके कई तरीके हैं n factor निकालने के। पहला सबसे आसान तरीका sir, it should be H two S O four in product side, H two S O four in product side, how it should be, uh, product in side, H three P O four, ये H two S O four पर calcium hydroxide, C H S O four का होल ट्वाइस प्लस वाटर, बेटा यही बनेगा। H two S O four जो है हमारे पास रिएक्टेंट साइड में है, ठीक है ना। हाँ, अवनेश, अन्वेष, अन्वेष क्या कहना चाहते हो? <coughs> अन्वेष कुछ कहना चाहते हो? चलो अब जो भी कहना हो मैं अभी आपको म्यूट कर रहा हूं, ठीक है ना। अभी क्या है, मुझे पढ़ाने दो एक घंटे, पहले मैं अच्छे से पढ़ाऊंगा, उसके बाद आपको जो भी डाउट्स होंगी डाउट्स मैं आपकी बाद में क्लियर करूंगा, क्योंकि पढ़ाने में फिर मुझे डिस्टर्बेंस होगा, ठीक है। अगर ऐसे ही सभी लोग पूछोगे तो हम पढ़ाएंगे क्या। सिलेबस डिस्प्लेस करने के लिए लास्ट के पांच मिनट मैं अनम्यूट करूंगा, फिर आप मुझसे प्रॉब्लम पूछिएगा, ठीक है ना। पहले समझो सारी चीजें। तो बाकी आप H two S O four plus calcium hydroxide, ये एसिड है, ये बेस है, ये सॉल्ट है, ये वाटर है। टेंथ स्टैंडर्ड की रिएक्शन है, acid base salt water, acid base salt water. Individually पूछा जाएगा तो individually S three P O four has plus three oxidation number, sorry n factor, और इसका n factor टू। लेकिन जब रिएक्शन होगी तो देखो जरा क्या करेंगे, सबसे पहले रिएक्शन को बैलेंस करना पड़ेगा। ये अलग कॉन्सेप्ट ही है पूरा एसिड बेस रिएक्शन का, कैसे निकालते हैं। सबसे पहले रिएक्शन को बैलेंस करना पड़ेगा। सी ए थ्री है तो सी ए थ्री, फॉस्फोरस के टू है तो फॉस्फोरस के टू, देखो पी टू है। अच्छा एसिड बेस है, hit and trial method, no redox, hit and trial. अच्छा अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने, अ, ऑक्सीडेशन नंबर क्यों नहीं लगाया। आप ऑक्सीडेशन नंबर लगा के देख लो, पी का यहां पर आएगा प्लस फाइव, और कैल्शियम का आएगा प्लस टू, ऑक्सीजन का माइनस टू प्लस वन, और यहाँ कैल्शियम का आएगा प्लस टू और यहाँ पर पी का आएगा प्लस फाइव। मतलब ऑक्सीडेशन नंबर में कोई चेंज होगा ही नहीं। इंपॉर्टेंट क्या है कि एसिड बेस रिएक्शन का जब भी n factor आपसे पूछा जाता है तो वहाँ एसिड बेस के n factor में कहीं कोई चेंज नहीं आएगा। पी वहाँ पाँच है, पी यहाँ पाँच है, सी ए यहाँ प्लस टू है, सी ए यहाँ प्लस टू है, कहीं कोई चेंज आएगा ही नहीं। तो n factor आप ऑक्सीडेशन मेथड या इलेक्ट्रॉन मेथड से बता ही नहीं पाओगे। तो इसीलिए अगला कॉन्सेप्ट बनाया है एसिड बेस रिएक्शन का। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना होगा, रिएक्शन को पहले बैलेंस करना होगा। तो at first balance this situation, two P, ये टू पी थ्री सी ए, तो थ्री सी ए, उसके बाद ऑक्सीजन देखो कितना है, टू फोर जा एट और थ्री टू जा सिक्स, सिक्स और एट फोर्टीन है ना, टू फोर जा एट और छह, छह और आठ फोर्टीन, और यहाँ देखो कितना है आठ, आठ और थ्री, आठ और छह, एट और सिक्स फोर्टीन, ठीक है ना। और हाइड्रोजन देखो कितना है, सिक्स टू जा ट्वेल्व और यहाँ थ्री टू जा सिक्स और थ्री टू जा सिक्स ट्वेल्व, यस बैलेंस, ठीक है ना, बैलेंस हो गया। फाइव एस टू ओ नहीं सिक्स एस टू ओ, हाँ ठीक है, five S two O plus one S two O six S two O. अब रिएक्शन को बैलेंस करने के बाद हमें क्या चेक करना होगा, हमें केवल इतना चेक करना होता है कि सॉल्ट है ना, ये जरा देखो सॉल्ट का, समझ पा रहे हो ना, सॉल्ट का, सॉल्ट का n factor निकाल लो, सॉल्ट का n factor, सॉल्ट का n factor निकालना आता है ना, सॉल्ट का n factor, सॉल्ट का n factor देखो कैल्शियम का कितना चार्ज होगा, प्लस टू और plus two into three plus six. देखो सभी को समझ में आ रहा है भाई, कैल्शियम फॉस्फेट का n factor निकालना हमने सॉल्ट वाला सीखा है। तो एसिड बेस रिएक्शन में सॉल्ट वाले का n factor कैलकुलेट कर लीजिए। कैल्शियम फॉस्फेट, कैल्शियम की प्लस टू चार्ज है और plus two into three by total positive charge present at metal with respect to atom six, आ गया सिक्स। ये वैल्यू इसका अगर n factor निकालना है तो इसके पर मोल में कितनी वैल्यू है, और इसका n factor निकालना है तो इसके पर मोल में कितनी वैल्यू है। इसके दो मोल में छह है तो एक मोल में कितनी होगी, दो मोल में छह है तो एक मोल में होगी कितनी, थ्री। दो मोल में छह है तो एक मोल में सिक्स बाई टू थ्री। मतलब एसिड बेस रिएक्शन का n factor क्या होता है, the total n factor of salt with one mole of reactant as well as, मतलब acid as well as base. इसका देखो क्या होगा, तीन मोल में छह वैल्यू है तो एक मोल में कितनी होगी, सिक्स बाई थ्री टू। देख लो भाई, क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? सबसे आसान सस्ता टिकाऊ मेथड ये वाला होता है कि एसिड बेस अगर रिएक्शन दी हुई है तो सॉल्ट का n factor निकालो, और सॉल्ट का n factor निकालने के बाद आप वहाँ से देख सकते हो कि इसके पर मोल में छह वैल्यू है, इसका n factor तो निकाल ही लोगे, इसके दो मोल में छह है तो एक मोल में क्या होगा सिक्स बाई टू थ्री, और इसके तीन मोल में छह है तो एक मोल में कितना होगा सिक्स बाई थ्री टू, यानी उसके कोफिशिएंट को डिवाइड कर दो उसके सॉल्ट की वैल्यू से। तो it is called n factor. S three P O four का थ्री आता है और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का टू आता है, और देखो इंडिविजुअली भी इतना ही आता है, बाई चांस की बात है, इंडिविजुअली भी इतना आता है, ये एक संयोग है। Sir it is odd number, ऑड नंबर से मतलब थोड़ी है, थ्री है टू है, टू थोड़ी ऑड नंबर होता है। कंसेप्ट समझो आप, आप जुगाड़ मत लगाओ, ठीक है ना। और वैसे इंडिविजुअली देख लो, इंडिविजुअली कैसे और दूसरा तरीका कैसे निकाला जा सकता है। एच थ्री पी ओ फोर से सॉल्ट बनेगा तो यहाँ तीन हाइड्रोजन थे, यहाँ तीनों के तीनों हाइड्रोजन देखो गायब हो गए, सारे के सारे रिप्लेस हो गए ना हाइड्रोजन। देखो यहाँ से, यहाँ से H three P O four से जब हम सॉल्ट बना तो सारे के सारे हाइड्रोजन गायब हो गए ना, तो n factor तीन हो गया। और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का n factor टू ही है क्योंकि दो ओ एच है, वहां पर कहीं तो ओ एच है ही नहीं, तो दो n factor है, ठीक है ना। लेकिन अभी जो मैंने तरीका बताया है इस तरीके को अच्छे से समझिए और वैसे ही इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ऊपर वाले को। H S O four, sulphur के दो हैं तो यहां सल्फर के दो, कैल्शियम का एक है, कैल्शियम का एक है, ठीक है ना। उसके बाद हाइड्रोजन देखो कितने हैं, ऑक्सीजन देखो पहले कितने, टू फोर जा एट और एट टू टेन, टेन ऑक्सीजन इधर है, टू फोर जा एट और एट टू टेन, इधर कितने फोर टू जा एट, एट और टू टेन, ठीक ना। हाइड्रोजन देखो इधर दो दो चार और चार दो छह, इधर दो और चार दो छह, नाउ बैलेंस इट, बैलेंस हो गई रिएक्शन। अब क्या करना है, अब आप देख लो इसका n factor निकालो, इसका n factor कितना निकलेगा, इसका n factor टू ही तो निकलेगा भाई, मेटल पर टोटल पॉजिटिव चार्ज टू ही तो है, तो इसके दो मोल में दो वैल्यू है तो एक मोल में कितना हो जाएगा वन, इसलिए इसका n factor आ जाएगा वन, और इसका n factor कितना आ जाएगा, इसका n factor आ जाएगा टू। एक ही मोल है ना, तो एक मोल में दो है तो एक ही के लिए चाहिए दो, देख लो इसका एक इसका दो। और जबकि H two S O four के नॉर्मल कंडीशन में n factor दो होता है, जबकि इस रिएक्शन के बेस में n factor कितना आया वन, ठीक है ना। और अब आप देखो H two S O four जब यहां जाएगा तो यहां एक हाइड्रो, दो हाइड्रोजन है, इसमें एक हाइड्रोजन रिप्लेस हुआ तो एक ही हाइड्रोजन बचा ना, तो एक ही रिप्लेस हुआ इसलिए इसके रेस्पेक्ट में n factor एक है, और यहां दोनों OH है, कोई OH है ही नहीं तो इसलिए इसका n factor दो है। तो नॉर्मल देख के भी पता चला जा सकता है। तो now it is the concept of acid and base, n factor for acid and base, acid और बेस का n factor ये होता है। अच्छे से नोट कर लीजिए, क्या फिर से समझाऊं या आगे बढ़ जाऊं? हम्म, रिपीट और नेक्स्ट नोट करो। Can it be in decimal? Yes, decimal हो सकता है, बिल्कुल डेसिमल हो सकता है, बात करेंगे अभी हम। यस, नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, बड़े समझदार बच्चे हो, ठीक है ना। चलिए देखिए, रिएक्शन है हमारे पास Na2S2O3 से बनाया गया Na2S4O6। बताओ इसका n factor भी बताना है, इसका और इसका भी n factor बताना है। बताओ n factor क्या है, फाइंड द n factor. थोड़ा सा फास्ट जल्दी करो।
मैं जितना पढ़ा दूँगा कल तक 90% क्वेश्चन वही आएँगे। मुझे पता नहीं है ऑल ओवर इंडिया लेवल पर पेपर बनता है, लेकिन मुझे पता है 90% क्वेश्चन वही आएँगे जो मैं पढ़ाऊँगा। मतलब 90% से ज्यादा सिलेबस मैं कवर कर दूँगा। कवर तो मैं आज ही दोनों कर सकता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं करूँगा। समझते हुए जितने ज्यादा एग्जाम्पल कराऊँगा उतना फायदा होगा तुमको। अदरवाइज मेरी तरफ से n factor खत्म हो गया, लेकिन एग्जाम्पल्स ज्यादा कराएँगे अभी हम, कुछ और डिस्प्रोपोर्शनेशन के कराएँगे। हाँ भाई, अब देखो इसमें एस का n factor कितना आएगा, एस का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू। अब ये मत पूछना प्लस टू कैसे आया, इसको बेटा देते हैं। और इसका कितना आएगा 2.5। क्या ये समझ पा रहे हो? ठीक है ना। <coughs> इसका प्लस टू और इसका 2.5 कैसे निकालोगे, निकाल लो plus two plus two x minus six बराबर जीरो, तो एक्स बराबर टू। इसका निकालो और two x plus four x minus twelve बराबर जीरो, तो एक्स बराबर टू पॉइंट फाइव। ये आप निकाल लो। इसका नाम है सोडियम थायोसल्फेट और इसका है सोडियम टेट्राथायोनेट। नाम है सोडियम थायोसल्फेट, सोडियम टेट्राथायोनेट, ठीक है ना। अब कैसे, प्लस टू से पॉइंट फाइव, प्लस टू से टू पॉइंट फाइव, कितना वेरिएशन, पॉइंट फाइव का देखो, लेकिन इसमें कितने एटम हैं, दो, तो कितना आ जाएगा वन, इसलिए n factor इसका कितना आ गया one. N factor of this thing is one. इसका n factor देखो 2.5 से 2, डिक्रीमेंट कितना आ रहा है 0.5, लेकिन मल्टीप्लाइड बाई 4 कितना 2, इसका n factor आ गया 2, ठीक है ना। तो इस तरीके से n factor हम ऐसे निकाल पाते हैं। जिसका n factor पूछना ऑक्सीडेशन मेथड से सॉल्व किया है। अगर आप इलेक्ट्रॉन आयन मेथड से सॉल्व करना चाहते हैं तो भी वैसे ही सॉल्व करना पड़ेगा, बैलेंस करो, इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करो, इसके पर मोल में उसके पर मोल में वही आंसर आ जाएगा, ठीक है ना, कहीं कोई चेंजेस नहीं आएगी। ओके, उसके बाद एक लास्ट पॉइंट और बता देते हैं आपको। Now the N factor for disproportionation reaction, heading डालिए n factor for disproportionation, मतलब ऑटो रिडॉक्स लिख देता हूँ मैं, थोड़ा आसान रहेगा मेरे लिए। हम्म, n factor for auto redox. चलो रिएक्शन लिखी हुई है P four plus N A O H plus H two O it gives P H three plus N A H two P O two. हाँ भाई, इसका n factor चाहिए आपको। चलिए सॉल्व करिए, देखें कितने लोग कुछ आइडिया लगा सकते हैं। कुछ आइडिया? कोई आइडिया नहीं है, नो आइडिया। मैं देता हूं आइडिया। देखो, आ, इसको रब करता हूं, इसका जीरो है ऑक्सीडेशन नंबर, इसका माइनस थ्री है, इसका प्लस वन है। तो आपको क्या पता है, आपको यह पता है कि जीरो से माइनस थ्री क्या हो रहा है, रिडक्शन, और जीरो से प्लस वन क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन।
यही तो डिस्प्रपोर्शनेशन होता है। और डिस्प्रपोर्शनेशन का n factor निकालने का तरीका बिल्कुल अलग है, मिक्स नहीं करोगे। अगर डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन है तो इसका n factor निकालने का तरीका बिल्कुल अलग है। क्या तरीका है देखो, N one into N two upon N one plus N two. देखो जरा, ये एक सिंपल सा फॉर्मूला अप्लाई करते हैं n factor निकालने का। कैसे? जीरो से माइनस थ्री, जरा देखना, जीरो से माइनस थ्री कितना डिक्रीमेंट हो रहा है? एन वन मतलब डिक्रीमेंट, एन टू मतलब इंक्रीमेंट, मतलब एक इंक्रीमेंट है एक डिक्रीमेंट है, आप ऐसे समझ लो। मतलब जितना डिक्रीमेंट हो रहा है वो एन वन है, जितना इंक्रीमेंट हो रहा है वो एन टू है। या आप उल्टा मान लो, जितना रिडक्शन हो रहा है वो, अ, एन वन है, जितना ऑक्सीडेशन हो रहा है वो एन टू है। तो जितना इंक्रीमेंट, पहले देख लेता कितना रिडक्शन हो रहा है। तो रिडक्शन में देखिए पी फोर से माइनस थ्री कितना रिडक्शन हो रहा है, जीरो से माइनस थ्री कितना, तीन का, लेकिन कितने आइटम है, चार है ना, तो तीन इंटू चार बराबर कितना हो गया, बारह हो गया ना। इतनी बात समझ में आ रही है ना सभी को, ये बैलेंसिंग में तो सीखा ही है ना सभी ने। जीरो से माइनस थ्री, थ्री का डिफरेंस आ रहा है ना, इंटू चार बारह। इसमें देखो कितना आ रहा है, जीरो से वन इंक्रीमेंट, वन इंक्रीमेंट का मतलब एक, एक इंटू चार कितना, चार। ये बात तो बहुत आसान है ना, तो कर ही लोगे ना सभी लोग कि जितना इंक्रीमेंट में जा रहा है जितना डिक्रीमेंट में जा रहा है, वैल्यू आ गई बारह इंटू चार। तो क्या करोगे यहां, बारह इंटू चार अपॉन बारह प्लस चार कितना, forty eight upon sixteen is equal to what, three. N factor is three. क्या ये क्लियर है डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन का? सबसे आसान डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन का n factor होता है, ठीक है ना। तो यहां पर कोई बहुत खास टफ चीज नहीं है, एक रिएक्शन मैं दे रहा हूं, वो रिएक्शन का n factor आप सॉल्व करके दिखाओ। आप अगर नोट नहीं कर पाते ना, अब आप सोचो कि मैं अगर थोड़ी सी स्पीड बढ़ाऊंगा ना, थोड़ी सी स्पीड बढ़ाऊंगा ना, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ी सी भी स्पीड बढ़ाऊंगा। Chlorine plus NaOH, it converts into NaCl plus NaClO3। Tension मतलब धीरे धीरे जब ट्यून्ड हो जाओगे ना मुझसे, तो मैं अपनी स्पीड कितनी भी बढ़ा दूंगा तुम्हें समझ में आने लगेगा। Sir please allow screen recording. यार अभी ऐसा नहीं हो सकता। चलो बताओ सी एल टू का n factor, इसका n factor कितना है? फास्ट थोड़ा। Find n factor of chlorine, क्योंकि जितना अच्छा chlorine five by six, very good, क्योंकि n factor अगर आएगा तभी इक्विवेलेंट वेट आएगा, तभी नॉर्मेलिटी आएगी, तभी ग्राम इक्विवेलेंट आएगा, अदरवाइज नहीं आने वाला। सारी चीजें इसी पर डिपेंडेंट है। यस, One, ten by three, five by six. मैं बताता हूं, देखो, यस, बहुत सारे बच्चों की अप्रोच अच्छी है। ये देखो, ये जीरो, आप मैच करो, ये वन और यहां पर क्लोरीन का आएगा plus five, <coughs> plus one minus six, plus one minus six minus five plus five बराबर जीरो। एक्स मान के आप सॉल्व करो, प्लस फाइव निकलेगा, ठीक है ना। ये सी एल टू जीरो, ये माइनस वन, तो सी एल टू का जीरो से माइनस वन क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है ना, और सी एल टू का यहां क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो रिडक्शन बताओ हो कितना रहा है, जीरो से माइनस वन एक का ना, वन इंटू टू टू, यहां पर जीरो से प्लस फाइव, प्लस फाइव का मतलब कितना, फाइव, लेकिन इंटू टू मतलब टेन लिख दूं मैं। देखो ना, जीरो से minus one, one into two two, और यहां पर जीरो से फाइव टू टेन, तो कितना हो जाएगा, ten into two upon ten plus two, twenty by twelve, ठीक है ना। और ट्वेंटी बाई ट्वेल्व का मतलब फाइव बाई थ्री। किसी ने हमसे पूछा था फोर फाइव जा ट्वेंटी और फोर थ्री जा फाइव बाई थ्री। किसी ने हमसे पूछा था क्या ऑक्सीडेशन नंबर या सॉरी n factor क्या फ्रैक्शनल हो सकता है? यस, ट्वेंटी बाई सेवन बेटा गलत जवाब है, ट्वेंटी बाई सेवन नहीं लिखोगे आप। हाँ सॉरी <laughs> ट्वेंटी बाई सेवन कैसे, ये ट्वेंटी बाई ट्वेल्व लिख सकते हो आप, ट्वेंटी बाई ट्वेल्व लिख सकते हो, ये आंसर है फाइव बाई थ्री, ठीक है ना। Now it is correct answer. तो जब भी आपको डिस्प्रपोर्शनेशन का n factor पूछा जाए तो आप ऐसे सॉल्व करोगे। क्या समझ पा रहे हो? उसके बाद एक लास्ट पॉइंट और n factor का आपको बता देता हूं मैं। देखो, अच्छा एक चीज और आप समझ लो, हमारे पास एक रिएक्शन है के एम एन ओ फोर की, जरा देखो के एम एन ओ फोर में हमारे पास M N O four one negative है ना, ये वाला हमारा, मैं रिएक्शन ही लिख दूं, मैं तीन रिएक्शंस लिखता हूं, तीनों रिएक्शंस लिखता हूं, जरा देखो, K M N O four plus H two S O four, ठीक है ना, K M N O four plus K O H, K M N O four plus H two O. इस के एम एन ओ फोर को जरा गौर से देखो, के एम एन ओ फोर किसी एसिड से रिएक्शन कर रहा है, के एम एन ओ फोर किसी बेस से रिएक्शन कर रहा है, के एम एन ओ फोर न्यूट्रल से, water as a neutral, acid base दोनों मिला के वाटर न्यूट्रल मीडियम में कहा जाता है। तो कहा जाता है K M N O four acidic medium में, K M N O four basic medium में और K M N O four neutral medium में। तो के एम एन ओ फोर का n factor अलग अलग मीडियम में अलग अलग होता है, इट डिपेंड्स रिएक्शन। भाई ऑफकोर्स ये रिएक्शन पूछी जाएगी तो के एम एन ओ फोर ये रिएक्शन अलग है तो n factor अलग हो सकता है, इसकी रिएक्शन अलग है तो अलग हो सकता है। तो ध्यान रखिएगा n factor जो है वो एक ही कंपाउंड का वेरी कर सकता है if it participates in different different reactions.
ये n factor की खास बात होती है। ऐसा नहीं है कि हमने कह दिया कि भाई H two S O four का n factor 2 होता है तो 2 हर केस में होता है, ऐसा नहीं है। इंडिविजुअली 2 होता है, लेकिन अगर किसी रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा तो अलग-अलग तरीके से उसका अलग-अलग हो सकता है, स्ट्रिक्टली डिपेंड्स अपॉन रिएक्शन, ठीक है ना। तो अब आपको बताना है, क्या बताना है कि एसिडिक मीडियम में, बेसिक मीडियम में और न्यूट्रल मीडियम में, ऐसा शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, न्यूट्रल मीडियम में क्या होगा n factor. तो उसके लिए पूरी रिएक्शन मैं लिख देता हूं यहां पर। ये रिएक्शन होती है K two S O four plus M N S O four plus water plus एक नेसेंट ऑक्सीजन। अभी आप ये टेंशन मत लेना रिएक्शन मैं कैसे लिख रहा हूं, मैं आप सबको सिखाऊंगा रिएक्शन कैसे लिखी जाती है। जो मेरे मन में आता मैं वो लिख देता हूं, कोई रट के नहीं बैठा हूं, ये ध्यान रखना। आपको बताऊंगा अपने मन से क्या लिखना होता है, बताऊंगा। K two M N O four plus water plus nascent oxygen, यहां K O H plus M N O two plus nascent oxygen. देखो ये रिएक्शन है। अब आपको बताना है इसका n factor, इसका n factor, इसका n factor. चलो बताओ। नेसेंट ऑक्सीजन ध्यान रखना, इसको आप बिल्कुल कंसीडर नहीं करोगे। Nascent oxygen, insufficient supply of oxygen, इसको आप हटा दोगे, नेसेंट ऑक्सीजन को ट्रीट नहीं करोगे आप, बाकी सारे टर्म्स को ऑक्सीडेशन नंबर से ट्रीट करोगे आप, ठीक है ना। तो यहां पर एमएन का प्लस सेवन है और यहां पर एमएन पर प्लस टू है, बाकी देखो के का सेम है, ऑक्सीजन का सेम है, एच एस ओ बाकी सबका सेम है, केवल के एम एन ओ फोर में एम एन का वेरिएशन आ रहा है और प्लस सेवन से प्लस टू है, इसलिए इसका n factor कितना आ गया, इसका n factor आ गया कितना, इसका n factor आ गया फाइव। के एम एन ओ फोर का H two S O four acidic medium में, मतलब अगर मैं आपसे कहूं कि एसिडिक मीडियम में अगर बात करूं, ऐसे एसिडिक मीडियम में बात करूं तो आ गया फाइव, ठीक है ना। बेसिक मीडियम में देखो यहां पर एमएन का सेवन है और यहां पर एमएन का कितना है, plus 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 two plus four मतलब सिक्स। ऐसा नहीं निकाला हमने, minus two into four eight, eight में टू जाएगा सिक्स प्लस सिक्स, ठीक है ना। तो यहां पर प्लस सेवन प्लस सेवन से सिक्स में जाएगा, कितना आ जाएगा n factor वन, वन का मतलब हो जाएगा बेसिक मीडियम में वन। बेसिक मीडियम में सेवन से सिक्स में वेरिएशन होता है इसलिए वन। और न्यूट्रल मीडियम में देखो एमएन का प्लस सेवन ही होगा और यहां पर एमएन का कितना हो जाएगा प्लस फोर, और एमएन का प्लस फोर है और यहां एमएन का प्लस सेवन है तो थ्री, यानी कि न्यूट्रल मीडियम में कितना आ जाएगा थ्री। तुम चाहो तो एक व्हीकल नंबर याद करो ना, बैन one fifty three only for K M N O four, K M N O four के लिए बेसिक में वन, एसिडिक में फाइव, न्यूट्रल में three, by using this reactions only. ऐसा नहीं है हर केस में रिएक्शन बदलेगी n factor बदलेगा। तो n factor का मतलब ही यही केवल होता है, the change in oxidation number during the chemical reaction is called n factor. Is that clear?
और कोशिश करो ये K M N O four is most important part, इसलिए ये तीनों रिएक्शंस अगर आपको याद भी हो तो चलेगा। यानी कहने का मतलब ये है सर अगर बेस अलग होगा तो नहीं, अगर ये बेस यहां पर बेस कोई भी ले लो आप, NaOH ले लो, KOH ले लो, नो प्रॉब्लम, ये यहां पर K two M N O four ही आएगा, ठीक है ना। वहां पर चेंज करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Sir why we choose M N, इसलिए क्योंकि एम एन का यहां सेवन है और एम एन का वहां टू है, बाकी का कोई चेंजेस है, के का प्लस वन ऑक्सीजन का माइनस टू, के का प्लस वन ऑक्सीजन का माइनस टू, बाकी कोई चेंजेस ही नहीं हो रहा है। तो हम केवल उसी एटम का लेते हैं जिस एटम में चेंजेस होता है, n factor उसी को ट्रीट किया जाता है। एंड रिएक्शन में H two O, H two O का भी कोई चेंजेस नहीं है, वो हमने कहा ऑक्सीजन को आपको ट्रीट नहीं करना है। एच टू ओ में देखा जाए ऑक्सीजन प्लस वन माइनस टू, यहां पर भी oxygen minus two, hydrogen plus one, कहीं कोई चेंजेस ही नहीं है। The only change in their, uh, oxidation number of M N, M N का एम एन में चेंज है, एम एन का एम एन में चेंज है, एम एन का एम एन में चेंज है, एक का एक ही जगह चेंज है। लर्न इट कि बैन 153 फॉर के एम एन ओ फोर, ठीक है ना। अच्छा, एक मैं आपको यहां पर एक होम असाइनमेंट दे देता हूं छोटा सा, और क्वेश्चन पूछता हूं आपसे कि इन रिएक्शंस को बैलेंस करो। पहले वाली को बैलेंस करना, मैं होम असाइनमेंट देता हूं, पहले वाले को बैलेंस करना, दूसरे को बैलेंस करना, तीसरे को बैलेंस करना, और बैलेंस करने के बाद आप इन नेसेंट ऑक्सीजन के कोफिशिएंट को गौर करना, इसके कोफिशिएंट को गौर करिएगा, इसके कोफिशिएंट को गौर करिएगा और इसके कोफिशिएंट को गौर करिएगा, और फिर देखिएगा क्या ये कोफिशिएंट ही उनके n factor होते हैं। और मुझे जवाब चाहिए कल कि क्या किसी भी रिएक्शन में अगर नेसेंट ऑक्सीजन निकलती है तो बैलेंसिंग होने के बाद क्या उसका, अ, नेसेंट ऑक्सीजन का जो कोफिशिएंट होता है क्या उसका n factor होता है? क्या ये बात सही है या ये एकमात्र संयोग? ठीक है ना। ये आपका एक होम असाइनमेंट दिया, इसी से तुम तीनों रिएक्शंस याद भी कर लोगे, ठीक है ना। जितने पार्ट्स मैं पढ़ा रहा हूं n factor के, अगर उतने ही आपको अच्छे से कलेक्ट कर लोगे ना, मेंस एडवांस में कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा, जितनी बातें मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक है ना। अब एक लास्ट पॉइंट और, अभी देखो इससे पहले हमने क्वेश्चन लिया था ये वाला F E C two O four वाला, देखो एफ ई प्लस थ्री लिया था प्लस सी ओ टू लिया था, अगर याद हो तो यहां से यहां वेरिएशन हो रहा था, इसका यहां से यहां वेरिएशन हो रहा है। अब एक लास्ट सेगमेंट लेता हूं कि एक ही एटम का अगर दो जगह वेरिएशन हो, द लास्ट सेगमेंट देखो कैसे एक रिएक्शन लिखता हूं मैं, <coughs> K two C R two O seven plus H C L, it gives K C L plus C R C L three plus water plus C L two. गौर से देखो जरा इस रिएक्शन को, The next segment of n factor, ये सारे के सारे n factor को बहुत अच्छे से दिमाग में फिट करते हुए चलो। ये एक लास्ट सेगमेंट और बचता है, इसके बाद ये n factor खत्म, वापस आ जाएंगे नॉर्मेलिटी पर हम, ठीक है ना। ये एक रिएक्शन लिखी हुई है, और अगर मैं आपसे पूछ लूं कि n factor आप इसका भी बताओ, इसका n factor, इसका n factor मुझे चाहिए और इसका n factor चाहिए, दोनों का अलग-अलग चाहिए। और किसी पूरे मॉलिक्यूल में एक में अगर वेरिएशन हो रहा है तो वो एक वाला पूरे n factor के बराबर मान लिया जाएगा। आप बताओ इसका n factor, इसका n factor क्या है। चलिए जल्दी से सॉल्व करिए। K two C R two seven and, and H C L. H C L का 1 होगा, very good. K two C R two seven का निकालो भाई, K two C R two seven का n factor क्या होना चाहिए? गोयल दिव्यांशु 2, सौरभ का कहना है 6, ओके। अंकित 2, नहीं बेटा, यस 2। भूषण रविंद्र 6, absolutely. K two C R two O seven has 6 n factor, absolutely correct answer. किसका? K two C R two seven का, बिल्कुल सही जवाब है। जो लोग K two C R two seven को 6 सोच रहे हैं बिल्कुल सही सोच रहे हैं, लेकिन जो एच सी एल का 1 सोच रहे हैं वो गलत सोच रहे हैं। यहां पर एक खास बात, बस यही बात जरा ध्यान रखिएगा, बिल्कुल आंखें खोल के समझिएगा, दिमाग को अच्छे तरीके से ओपन करके समझिएगा, ये बात कम समझ में आने वाली है, समझो जरा कैसे। अ, क्रोमियम का तो यहां प्लस सिक्स है, नो प्रॉब्लम, और यहां क्रोमियम का देखो प्लस थ्री है, तो क्रोमियम का क्रोमियम में ही तो वेरिएशन हो रहा है, प्लस सिक्स से प्लस थ्री देखो, और कितना डिक्रीमेंट हो रहा है, प्लस सिक्स से प्लस थ्री, थ्री का, लेकिन यहां दो एटम है तो n factor is 6, तो K two C R two seven का n factor 6 है, नो प्रॉब्लम। 1 टू 1, एक से एक जगह जितना चेंज होता है वही उसका n factor होता है। लेकिन अब जरा क्लोरीन के खास तौर पे देखो, क्लोरीन का यहां माइनस वन है, यहां भी माइनस वन है, यहां भी माइनस वन है, और यहां पर जीरो है। ओह हाँ भाई, माइनस वन, माइनस वन, जीरो। इस क्वेश्चन को समझने के लिए आपको इसका एक और आसान वर्जन समझाने के लिए मैं थोड़ा सा आपको और बेसिक बात समझा दूं। ये क्वेश्चन तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, एच सी एल का n factor निकालने के लिए फ्रैक्शनल वैल्यू आएगी, मैं समझाऊंगा, लेकिन इस बात को समझने के लिए जरा इसकी कुछ और बेसिक बातें समझ लो कि अगर एक से ज्यादा जगह वेरिएशन हो जाए, मतलब वेरिएशन का मतलब यहां माइनस माइनस वन है, यहां माइनस वन है और वहां जीरो है, तो आप ये सोच सकते हो कि माइनस वन से जीरो वही तो चेंजेस हो रहा है, माइनस वन से जीरो, तो n factor 1 होना चाहिए। लेकिन n factor 1 तब होता जब यहां C L minus one, C L minus one वाले ना होते, केवल यहां से यहां होता तो फिर n factor 1 ही होता। लेकिन अगर एक से ज्यादा जगह वेरिएशन है तो फिर n factor, अ, नहीं वैसे निकलेगा, तरीका बदल जाएगा। और तरीका बदलेगा कैसे उसका कंसेप्ट समझा देता हूं मैं, और उस कंसेप्ट के बाद फिर आप इसको सॉल्व करिएगा।
ठीक है ना, बिल्कुल n factor आज मैं खत्म कर दूंगा पूरी तरह से। जैसे, जैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जब तीन चार लाइनें छोड़ो और आगे बढ़ो। जैसे मान लिया मैंने लिखा, पहले कॉन्सेप्ट समझिएगा, ये लिखा है M N plus M N plus seven और यहां पर ये लिखा है एम एन प्लस टू और plus M N plus three. समझना सिचुएशन समझिएगा, M N plus seven, M N plus two, M N plus three, और मैंने कहा इसका n factor बताओ क्या है। तो क्या है, अभी तक हमने क्या पढ़ा, अभी तक हमने पढ़ा कि ये ना हो तो ये ना हो तो M N plus seven, seven plus two, N factor पांच है, बात बिल्कुल समझ में आती है। ये ना हो तो एम एन का प्लस सेवन और प्लस थ्री, n factor कितना, चार है, एक दो तीन चार, चार है। लेकिन अब यहां पर भी वेरिएशन हो रहा है, यहां पर भी वेरिएशन हो रहा है। अब क्या करेंगे sir, can we take two, क्या कैन वी टेक टू, ये तो मुझे समझ में नहीं आया क्या कहा तुमने। Can we take, can we take, chat कहां गई, कभी कभी तो चैट ही नहीं मिलती मुझे। चैट यस, हाँ uh, sir can we take two M N, नहीं बेटा टू एम एन नहीं ले सकते, नो, तरीका ही अलग है, समझो। अगर एक से एक जगह वेरिएशन हो तो ऑक्सीडेशन मेथड भी लगेगा या इलेक्ट्रॉन आयन मेथड भी लगेगा, जो इच्छा हो लगा लो, सॉल्व कर लो। लेकिन अगर एक से ज्यादा जगह वेरिएशन हो, भले ही एक जगह यहां एम एन प्लस सेवन भी होता, वही सिचुएशन होती, यहां माइनस वन से माइनस वन और जीरो, तो प्लस सेवन से प्लस वन और थ्री, वही सिचुएशन होती, ठीक है ना। तो चाहे सेम हो चाहे अलग अलग हो, क्या करना होगा, ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। Such type of questions are solved by at first balance the chemical reaction. सबसे पहले रिएक्शन को बैलेंस करो, हमें ये तो पता चले एम एन के प्लस सेवन वाले हैं कितने, एम एन के प्लस टू वाले हैं कितने, एम एन प्लस थ्री वाले हैं कितने। तो सबसे पहले बैलेंस करो, एम एन एक, एम एन एक, दो, टू एम एन। सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन को बैलेंस किया जाएगा। उसके बाद क्या किया जाएगा, यहां देखो एम एन के कितने टोटल इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू सेवन जा फोर्टीन, यहां फोर्टीन इलेक्ट्रॉन है ना, वो भी पॉजिटिव के, और यहां कितने हैं, तीन दो पांच, यहां पांच इलेक्ट्रॉन है पॉजिटिव के, यहां फोर्टीन इलेक्ट्रॉन है, वहां पांच इलेक्ट्रॉन है। बैलेंस द इलेक्ट्रॉन्स, कितना यहां पे जोड़ दूं मैं, कितना जोड़ूं बताओ जरा। फोर्टीन को पांच बनाओगे, फोर्टीन में से पांच माइनस करो नाइन, मतलब नाइन इलेक्ट्रॉन यहां माइनस कर दो, तो फोर्टीन में से नाइन इलेक्ट्रॉन माइनस करोगे तो कितना बचेगा, पांच इलेक्ट्रॉन बचेगा ना। तो पांच इलेक्ट्रॉन इधर है, पांच इलेक्ट्रॉन इधर है, बैलेंस है। समझना क्या कह रहा हूं मैं, अगर एक एटम का एक से ज्यादा वेरिएशन होता है तो ऐसे रिएक्शन में सबसे पहले बैलेंस करोगे और ये रिएक्शन इलेक्ट्रॉन आयन मेथड से ही बैलेंस होगी। नोट करके आपको लिख लो, if there are more than one oxidation change, more than one oxidation change, note down, इस बात को लिखो पॉइंट करके, ये एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। If there are more than one oxidation change then the n factor is, right, then n factor is total transferred electrons per mole. Then the n factor is total transferred electrons per mole.
After balancing the chemical reaction. भाई इलेक्ट्रॉन आयन मेथड में बैलेंसिंग होगी ही होगी, इसमें तो कोई इफ एंड बट है ही नहीं। फिर से बोलूं, if there are more than two change in oxidation states then n factor is total transferred electrons per mole. Total transferred electrons per mole. मतलब जैसे इलेक्ट्रॉन आयन मेथड हमने सॉल्व किया था ना, इलेक्ट्रॉन आयन मेथड में क्या करते हो, मतलब अगर एक से ज्यादा जगह एटम में वेरिएशन है तो इलेक्ट्रॉन आयन मेथड में क्या किया जाता है, इलेक्ट्रॉन आयन मेथड में पहले रिएक्शन को बैलेंस करके टोटल ट्रांसफर्ड इलेक्ट्रॉन निकाले जाते हैं ना, और वही टोटल जो ट्रांसफर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं उनका जो पर मोल वैल्यू होती है वही n factor होता है। समझ पा रहे हो ना? तो यहां पर देखो एम एन सेवन था, एम एन टू था, एम एन थ्री था, तो वेरिएशन एक से ज्यादा है तो एक से ज्यादा जगह क्या हो गया, अब इलेक्ट्रॉन आयन मेथड से क्या हो गया, एम एन एम एन बैलेंस हो गया, इधर दो है इधर दो है, अब टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, अब ऑक्सीजन हाइड्रोजन है नहीं, इलेक्ट्रॉन 14 और उधर 5, तो 14 में 9 अगर माइनस कर दिया जाए तो 5 इधर बचा 5 उधर बचा, ठीक है ना। तो अब बताओ इसका n factor कैसे निकालेंगे, 2 मोल में 9 है तो एक मोल में कितना हो जाएगा, nine by two. So n factor of this M N plus seven is nine by two. इसका n factor nine by two है, इसका n factor एक मोल में 9, इसका 9 ही होगा, उसका भी 9 होगा। Total transferred electron per mole, electron ion method का एक कॉन्सेप्ट होता है। क्लियर? ज्यादा फास्ट तो नहीं हो रहा है? हाँ भाई, ज्यादा फास्ट तो नहीं हो रहा है? अब ऐसी चीजों को मैं बहुत फास्ट ले नहीं सकता, इससे ज्यादा फास्ट लेंगे ना तो ऊपर से निकल जाएगा एकदम। <coughs> ठीक है ना। अच्छा आ, चलो एक क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं। अभी इसको, इसको सॉल्व करना है मुझे, मैं इसको रब नहीं कर रहा हूं, इसको सॉल्व करना है। चलो अगला क्वेश्चन सॉल्व करो। यस, आ, देखो chromium plus six, it gives chromium plus three plus two chromium plus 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 two. Find the n factor of this. चलो जल्दी सॉल्व करो, बताओ इसका n factor कितना, अंडरलाइन वाला इसका। ये नहीं होता तो n factor 3, ये नहीं होता तो n factor 4, दो जगह है, इलेक्ट्रॉन आयन मेथड लगेगा, ऑक्सीडेशन मेथड नहीं लगेगा। यस फास्ट, 11, इसका 11, सेवन बाई टू, शायद थर्टीन बाई थ्री। पहले क्या करना है, बैलेंस करो, 2 और 1 3, 3, 3 6 या 18, 18 इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे, इधर कितने टू टू जा फोर, थ्री सेवन, इधर सेवन इलेक्ट्रॉन है, तो क्या करें, 18 में 7, इधर 7 है, इधर 18 है, तो क्या करें भाई, 11 इलेक्ट्रॉन इधर ऐड करो, देखो तो कितना हो जाएगा, थ्री सिक्स जा प्लस का 18 और प्लस का 18 माइनस का 11 प्लस का 7 प्लस का 7 बराबर, ठीक है ना। तो 3 मोल में 11 है तो एक मोल में कितना हो जाएगा, इलेवन बाई थ्री। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब, गुड, आ गई बात समझ में, आ गई ना।
आ तो गई, ये बात तो बिल्कुल पक्की है, आ गई ना। Eleven by three is correct answer, बिल्कुल सही जवाब, ठीक है ना। अब देखो एक जरा मैजिक देखना, एक मैजिक क्वेश्चन देखो जरा, मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं। M N plus three it gives M N plus two plus M N plus seven. जरा बताओ इसका n factor कितना है, इसका n factor बताओ कितना है। वन मोर क्वेश्चन, इसका, अ, बिल्कुल सही निकाला था, eleven by three is correct answer इसका। नीचे वाले का निकालो जरा, यस दिख रहा है, बिल्कुल स्क्रीन साफ है। हम्म, बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं ये, ये बातें अच्छे से फीलिंग करने के बाद ही आएंगी। एक एक दो, आप सोचोगे दो, और टू थ्री जा सिक्स इधर और नाइन इधर, तो क्या करें, इधर तीन इलेक्ट्रॉन जोड़ दें तो नौ में से तीन जाएगा, छह बचेगा, छह इधर छह उधर, आप ऐसे सोच रहे होंगे। और n factor कैसे निकालोगे, n factor ऐसे निकालोगे, तीन है तो three by two, so three by two should be correct answer, ऐसा निकाला होगा। बिल्कुल गलत जवाब। <laughs> देखो यही तो मैजिक बोला था ना, मैजिक देखो, बिल्कुल गलत जवाब। अब जरा नीचे वाले इस रिएक्शन को और इस रिएक्शन को क्या गौर से देख पा रहे हो आप लोग, इसमें और इसमें क्या फर्क है, थोड़ा पार की नजर लगाओ और बताओ इस रिएक्शन और इस रिएक्शन में क्या अंतर है। ऐसी इसके ऊपर वाली भी रिएक्शन लिखी थी ना अभी हमने एक पहले, आपके सामने तीन रिएक्शन लिखी है, ये लिखी है, इसके पहले वाली लिखी है, इसके पहले जो लिखी थी और ये लिखी है। डिफरेंस समझ में आ रहा है दोनों रिएक्शंस में, इस और इस रिएक्शन में अंतर क्या है? अंतर देखो क्या है, R H S, R H S में तो अंतर है, लेकिन main first reactant side has more electrons नहीं। देखो मैं समझाता हूं क्या है ऑक्सीडेशन नंबर। देखो यहां क्रोमियम का प्लस सिक्स से प्लस थ्री और प्लस सिक्स से प्लस टू दोनों रिडक्शन हो रहे हैं। पहले वाले में भी या तो ऑक्सीडेशन हो रहा होगा या तो रिडक्शन हो रहा होगा। ये वाली रिएक्शन क्या है, एक बार रिडक्शन एक बार oxidation, now it is disproportionation reaction, it is auto redox. ध्यान रखो ये वाली रिएक्शन ऑटो रिडॉक्स हो गई है, नीचे ये वाली रिएक्शन, मतलब डिस्प्रपोर्शनेशन का कंसेप्ट अलग है। कौन सा, प्लस थ्री से प्लस टू एक, प्लस थ्री से प्लस सेवन फोर, तो प्लस थ्री से प्लस टू एक और प्लस थ्री से प्लस सेवन कितना, अ, चार, तो four into one upon four plus one यानी four by five. So its answer is four by five by using disproportionation reaction. मतलब यहां बस दो बातें खास ध्यान रखी जाती हैं, ये या तो रिडक्शन की हो या तो ऑक्सीडेशन की हो या सेम हो, ऑक्सीडेशन रिडक्शन नहीं होना चाहिए। तो इस बात को जरा नोट करके यहां लिख लो कि it is a disproportionation reaction, so can not be calculated like this.
हाँ भाई आई बात समझ में? Yes, four by five, absolutely correct answer. अब फोर बाई फाइव ही है ना, yes, four into one by five. अब आपको ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करके लाना है घर से, इसका n factor कितना आएगा। अब देखो ये डिस्प्रपोर्शनेशन नहीं है, बात पक्की है। सी एल माइनस वन है, C L minus one minus one zero, और अब इसको पहले बैलेंस करना और देखना इसका कितने क्लोरीन के एटम है, इधर कितने क्लोरीन के एटम है, तो पर मोल में कितनी वैल्यू होगी। ये आपका होम असाइनमेंट दे रहा हूं। It is JEE advance in 2000, पता नहीं किसी में पूछा गया है, सो पंद्रह सोलह के आसपास। Sir please tell us सब topics you taught from starting because I have, uh, बेटा देखो अभी क्या है, मैंने इतना कहा है कि मैं, मैंने बहुत सारे वीडियोस क्या चार अपलोड कर दिए हैं। मैं इतना कर सकता हूं कि आपको धीरे-धीरे करके अपलोडिंग तो बढ़ा सकता हूं, ठीक है ना sir. Please upload the lecture are coming from Monday test. नहीं बेटा, मैं फ्यूचर का नहीं कर सकता। देखो एक बात आप लोग समझ लीजिए, ये बैच नंबर थ्री है, बैच नंबर वन और बैच नंबर टू थोड़ा पहले से चल रहा है, ठीक है ना, तो उसके लिए टाइमिंग ज़्यादा मिल गई है, यहां टाइमिंग थोड़ी कम मिली हुई है हमको, और सिलेबस उनके बराबर है। एक मिनट, जीतू सर हैं यहां पे? Jeetu sir please respond.
Yes sir, response sir, बोलिए sir.
Uh, Jeetu sir ये बताएं कि ये बैच नंबर थ्री है ना,
यस सर, यस।
अ, बैच वन और बैच टू का सिलेबस और बैच थ्री का सिलेबस बिल्कुल बराबर कर दिया गया है, और जबकि बैच थ्री थोड़ा लेट स्टार्ट हुआ था, तो इनको उनके बराबर कॉप अप कैसे किया जाएगा? हम अगर बहुत फास्ट पढ़ाएंगे तो समझ में आना बंद हो जाएगा इनको।
बहुत डिफरेंट है सर, लगभग बीस दिन का डिफरेंट है सर।
हाँ, तो बीस दिन, बीस दिन में तो हम एक चैप्टर आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन अभी क्या है कि उस सिलेबस को कॉप अप कर पाना थोड़ा मुश्किल है। एक बार मलिक सर से बात करिए ना, आप सुन पा रहे हैं?
हाँ सर, क्या बात कर रहे हैं, बोलिए ना।
ये कि यही कि सिलेबस थोड़ा सा मतलब हमारा सिलेबस पीछे चल रहा है और टेस्ट में आगे आने वाला है, तो अब उतना कॉप अप कैसे कर पाएंगे इन बच्चों का?
बच्चे बच्चे ही बात करेंगे सर डायरेक्ट।
हाँ तो चलिए ठीक है, मैं भी बात कर लेता हूं, ठीक है ना सर। चलो बेटा, आ, ठीक है ना, सारे स्टूडेंट्स मैं प्रॉपर ध्यान रखूंगा, आप लोग इसको पहले समझते चलिए, मैं कोशिश करता हूं, बात करता हूं कि आपका टेस्ट कैसे क्या करना है, ठीक है ना।
Yes sir, yes.
कल बात करेंगे इसकी। Thank you very much.